Friends, M G motor एक बहुत ही सस्ती two seater electric car launch करने जा रही है जिसका नाम है Baojun E hundred. इस कार में आपको तमाम फीचर देखने मिल जाएंगे जो कि कभी कभार हमें एक दस बारह लाख की कार में भी देखने को नहीं मिलता है। और ये कार ऑलरेडी चाइना की सड़कों पे दौड़ रही है। साथ ही इस कार का जो रिस्पॉन्स है चाइना में वो बहुत ही अच्छा है और अब एम जी मोटर इसे दो हज़ार बीस में इंडिया में लॉन्च करने जा रहा है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम इस कार की पूरी स्पेसिफिकेशन देखेंगे, इसके इंटरनल एक्सटर्नल डिज़ाइन के बारे में बात करेंगे, तो वही इसके बैटरी की पूरी इंफॉर्मेशन लेंगे और साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि इस कार में किन किन टाइप के सेफ्टी फीचर्स अवेलेबल हैं और एट the end हम इस कार के launching date, top speed and price के बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नूरैन आज़ाद और Technology Mafia में हमेशा की तरह आपका स्वागत है। चलिए अब बात करते हैं एम जी मोटर के इस टू सीटर इलेक्ट्रिक कार के बारे में। तो friends, Baojun E one hundred को एम जी मोटर्स एक Chinese company S A I C के साथ कोलेबोरेशन करके इंडिया में लेके आ रही है। एंड सबसे पहले इस कार को दो हज़ार सत्रह में चाइना में लॉन्च किया गया था और अब इसका अपग्रेडेड वर्जन दो हज़ार बीस में लॉन्च होने जा रहा है और इसी अपग्रेडेड वर्जन को इंडिया में भी लॉन्च किया जाएगा एंड इस कार की टेस्टिंग भी इंडिया में चालू है। अब अगर हम बात करें इसके डिज़ाइन के बारे में तो ये एक स्मॉल कार है जिसका डिज़ाइन बड़ा ही स्टाइलिश है। फ्रंट में आपको हेडलाइट और बिल्कुल उसके सही नीचे आपको फॉग लाइट देखने मिल जाएगा। वहीं अगर आप बैक साइड में देखें तो आपको टेल लाइट भी देखने मिल जाएगा। Baojun E one hundred का जो व्हील बेस है वो वन पॉइंट सिक्स मीटर है और इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो एक सौ तीस एम एम है। एंड दोनों ही पहियों में, that means front and back के पहियों में डिस्क ब्रेक लगाया गया है। इस कार में आपको सिर्फ दो डोर देखने मिलेगा और अगर हम इस कार के टोटल वेट की बात करें तो इसका जो टोटल वेट है वो आठ सौ चालीस किलो है। Baojun E one hundred की जो लेंथ है वो दो पॉइंट चार आठ मीटर है, विड्थ एक पॉइंट पाँच मीटर और इसकी जो हाइट है वो एक पॉइंट छह सात मीटर है। साथ ही आपको इस कार में एक स्मॉल सा बूट स्पेस भी मिल जाएगा जहां आप अपना सामान वगैरह भी रख सकते हैं। और अगर आप इस कार के अंदर के साइड देखें तो आपको एक सात इंच का टच डिस्प्ले मिल जाएगा जिसमें ब्लूटूथ एंड वाईफाई कनेक्टिविटी का ऑप्शन अवेलेबल है। साथ ही आप अपना मोबाइल भी कनेक्ट करके सॉन्ग वगैरह सुन सकते हैं एंड इसे आप नेविगेशन और मैप के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। एंड इसके अलावा कार की दूसरी इंफॉर्मेशन भी आपको यहाँ डिस्प्ले करेगा। साथ ही इस कार में मैनुअल ए सी भी लगाई गई है। यहाँ अब अगर हम इस कार के बैटरी के बारे में बात करें तो इस कार में चौदह पॉइंट नौ किलो का एक लिथियम बैटरी इंस्टॉल किया गया है जिसे अगर आप एक बार फुल चार्ज कर लेते हैं तो आप एक सौ साठ किलोमीटर टू दो सौ किलोमीटर का ट्रैवल आराम से कर सकते हैं। और इस कार की बैटरी को फुल चार्ज करने के लिए सात पॉइंट पाँच that mean साढ़े सात घंटे का टाइम रिक्वायर्ड है। इस कार में एक सिंगल मोटर लगाया गया है जो कि उनतीस किलोवाट का पावर जनरेट करेगा और उसका टॉर्क एक सौ दस एम एन होगा। साथ ही इस कार में रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम का फीचर भी अवेलेबल है। तो उससे होगा ये कि जब कभी आप ब्रेक लगाएंगे एंड आपके ब्रेक लगाने से जो भी हीट या फिर एनर्जी जनरेट होगी उससे आपकी कार की बैटरी दोबारा चार्ज होती रहेगी। चलिए अब बात करते हैं कि इस कार में किन किन टाइप के सेफ्टी फीचर्स अवेलेबल हैं। तो पहला जो सेफ्टी फीचर इस कार में वो ये कि इस कार में anti lock braking system with electronic brake force distribution का यूज किया गया है। सेकंड, इस कार में पार्किंग सेंसर अवेलेबल है, तो आपको आपकी गाड़ी पार्क करने में बड़ी आसानी होगी। तीसरा, इस कार में इमरजेंसी ब्रेक असिस्ट का फीचर अवेलेबल है। तो इससे होगा ये कि अगर कभी आप हाईवे पे गाड़ी चला रहे हैं एंड आपसे जो आगे वाली कार है उसने डायरेक्टली ब्रेक लगाया एंड आपने भी साथ में ब्रेक लगाया, मगर आपको जितनी स्पीड में ब्रेक लगाना था उतनी स्पीड में ब्रेक लगाया नहीं, तो वहाँ पर यह सेंसर काम ये करेगा कि आपकी गाड़ी से आगे वाली गाड़ी का जो डिस्टेंस है उसे देखेगा एंड आपकी क्या स्पीड है उसे देखेगा। इन दोनों चीज़ को कैलकुलेट करके वो ये मालूम कर पाएगा कि कितने स्पीड में ब्रेक लगाना था। फिर आपने जितनी स्पीड में ब्रेक लगाया है उसे इंक्रीज करके उस लेवल तक लेके जाएगा, जिससे होगा ये कि आपकी कार आपके आगे वाली कार से नहीं टकराएगी। अब एट the end हम इस कार के launching date, top speed and price के बारे में बात करते हैं। तो इस कार को मिड टू थाउजेंड ट्वेंटी तक इंडिया में लॉन्च कर दिया जाएगा एंड इसका जो टॉप स्पीड है वो सौ किलोमीटर पर आवर है और इसका जो प्राइस है वो साढ़े तीन लाख से लेकर के साढ़े चार लाख के बीच में हो सकता है। तो फ्रेंड्स, आपको ये कार कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं एंड आप किस तरह कंटेंट देखना चाहते हैं वो भी मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक का बटन तो प्रेस कीजिएगा ही, साथ ही अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह मैं mobile, computer, technology and car related video से लेके आता रहता हूं। साथ ही लगा हुआ बेल का आइकन भी प्रेस कर दीजिए, उससे होगा ये कि आपको आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल पाएगी। एंड अगर आप Technology Mafia के ऑफिशियल फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप पे ऐड होना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया है, वहां आप क्लिक करके ऐड हो सकते हैं। And final, thank you so much for watching this video. Have a nice day, God bless you.